तो इस डॉग को डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पर हमारे पास में एक मॉडल आ, आ गया है, क्रिएट हो गया है। अभी हमें क्या करना है, इसके लेग में या इसके गले में एक पट्टा लगाना है। तो हमें सबसे पहले आ, पता होना चाहिए कि किस टाइप के ब्रश का हमें यूज़ करना है। तो अभी हमें बी प्रेस करना है, बी फॉर ब्रश और सी फॉर कर्व। एंड यहाँ पर आप देखोगे आपके पास में एक ब्रश है, यहाँ पर curve strap snap, ये ब्रश का यूज़ करेंगे। इस ब्रश का यूज़ करेंगे, आ, आपको सिंपली चलाना है ये ब्रश। ये देखिए कर्व की तरह चल रहा है ये ब्रश इस तरह से। तो जैसे ही आप कर्व क्रिएट करोगे यहाँ पर एक स्ट्रैप, एक मेस ऐड हो जाएगी, आप देख सकते हो बिल्कुल बॉडी के ऊपर स्नैप हो रही है, बॉडी से टच कर रहा है। एनी टाइम जब ये कर्व आप बना लेते हो तो दो एंड हैं, स्टार्ट और एंड। तो आप किसी भी एंड से इसको थोड़ा सा पुल करेंगे तो वो कर्व जो है अपने आप थोड़ा सा मॉडिफाई हो रहा है, आप देख रहे हो इस टाइप से। आ, हम एक छोटा सा कर्व बना रहे हैं यहाँ पर, तो हम हाथ का फ्लो देखिए किस तरह से चल रहा है और जितना भी हमें चाहिए था उतना फ्लो हमने कर्व क्रिएट करके बनाया है। अभी आपको लगता है कि आ, थोड़ा सा और लेंदी होना चाहिए था ये कर्व, तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे इसके पॉइंट पे जाएंगे, आप देखो कि रेड कलर की लाइन आपको दिखाई दे रही है। तो जैसे ये रेड कलर की लाइन दिख रही है, अभी हमने क्लिक नहीं किया है, जैसे ये लाइन दिखती है आप यहीं पे क्लिक करके नेक्स्ट इसको कंटिन्यू कर दो, तो देखिए आपका कर्व कंटिन्यू हो रहा है। अभी आपको फिर से लगता है कि तो फिर से आप पास में जाएंगे, ये लाइन आ रही है रेड कलर की, क्लिक करना है और इसको कंटिन्यू कर लेना है। तो इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप छोटे छोटे से पार्ट्स में इस कर्व को काफ़ी अच्छा बना सकते हैं, क्योंकि एक बार के स्ट्रोक में, एक कर्व में, सिंगल कर्व के स्ट्रोक में आपको प्रॉब्लम होगी बनाने में, तो आप छोटे छोटे इस तरह से स्टेप्स में इस कर्व को बना सकते हैं। इसको आपको कंटिन्यू करना है आगे, तो यहाँ से भी कर सकते हैं, थोड़ा सा आगे जाएंगे यहाँ पर इस तरह से, और यहाँ से भी कंटिन्यू करना है अगर आपको, तो नो डाउट आप इस तरह से कर सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, इस curve strap से फिर से कुछ चीज़ें ऐड करनी। हम चाहते हैं इसको राउंड पट्टा इसके गले में पहनाना है, तो कैसे करना। अभी तो हमें एकदम लीनियर कर्व बनाया था, तो हमने क्या किया, क्लिक करते हैं और ऐसा ड्रैग करते हैं। ड्रैग करके हमें बाहर की तरफ लेके जाना है, और जब ये कर्व मेस के बाहर आ गया तो हमें शिफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है। जैसे हम शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे, देखिए एक राउंड क्रिएट हो रहा है। अभी आप छोड़ देंगे तो देखिए वहाँ पर एक स्ट्रैप बना जो कि इसके गले में फिट हो गया है, राइट, इस टाइप से। अब आपको लगता है कि ये जो स्ट्रैप है इसकी जो विड्थ है कम ज़्यादा होनी चाहिए, तो आप ब्रश के साइज़ को एज फॉर साइज़, या फिर यहाँ से भी देखिए आप साइज़ को कम ज़्यादा कर रहे हैं ब्रश के।
तो हम शॉर्टकट की को प्रेस कर रहे हैं एस, जिससे हम ऑन स्क्रीन ही साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो हमने यहाँ ब्रश का साइज़ छोटा किया है। एनी टाइम आप इस कर्व के ऊपर जाएंगे और क्लिक करेंगे तो देखिए ब्रश का जितना साइज़ छोटा किया था इसका स्ट्रैप भी उतना विड्थ में कम हो गया है। नाउ अगेन हम क्या कर सकते हैं कि इसका साइज़ अगर हम बड़ा करते हैं ये, तो फिर से क्लिक करते हैं, देखिए ये इतना विड्थ इसकी ब्रश की जो सॉरी स्ट्रैप की जो विड्थ थी बड़ी होके आ गई है। तो आप यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये अभी ये इसके अंदर जा रहा है, और थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं या पतला कर सकते हैं ये, पर ये इसके अंदर जा रहा है, इसमें इसके अंदर जा रहा है। तो आपको क्या करना होगा, आपको जाना है यहाँ पर ब्रश में और यहाँ एक ऑप्शन आपको मिलेगा डेप्थ का। ये डेप्थ में ये यहाँ पर देखिए ये जो कर्व आ रहा है, ये जो सॉरी सर्कल आ रहा है, ये लाइन के अंदर है। तो हम इसको थोड़ा सा अगर ऊपर उठाएंगे कुछ इस टाइप से और फिर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए थोड़ा सा ऊपर आया। एक बार फिर से दोबारा बना के देखते हैं। हमने क्लिक किया यहाँ पर और शिफ्ट प्रेस कर लिया ताकि ये राउंड शेप मिले, और जैसे हम क्लिक करेंगे इस बार जो शेप बना है ये देखिए मेज़ के ऊपर बना है, क्योंकि हमने यहाँ से जाके ब्रश में इसको ऊपर कर लिया था। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन देख रहे हैं आप, ये लाइन से जितना कर्व नीचे जाएगा ये इस मेज़ के अंदर घुस जाएगा। तो आपको ये ऊपर ही रखना। अगर आपने ज़्यादा ऊपर कर दिया है तो मेज़ पे जब स्ट्रैप इस बार आप बनाएंगे, शिफ्ट प्रेस कर दिया तो देखिए कितना आउटर में देखिए गैप भी, हल्का फुल्का गैप भी आपको मिल रहा है यहाँ पर। तो आपको कितना अंदर रखना है मेज़ के, कितना बाहर रखना है, आप ब्रश के डेप्थ में जा कर के आप एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पर बना दिया। अभी इस टाइप से आपको जो भी अच्छा लगे वो आप बना सकते हैं। हम इसको थोड़ा सा चौड़ा करना चाहते हैं विड्थ, तो साइज ब्रश का बड़ा करते हैं और इसको क्लिक कर देते हैं ऐसा। ये देखिए अभी आपको लगता है आपने modelling कर दी है, आपको इस ब्रश से बाहर आना है तो सबसे पहले ये कर्व डिलीट करना है आपको। स्ट्रोक में जाके यहाँ से डिलीट कर देते हैं, कर्व डिलीट हो गया है। पर आप सब टूल में आओगे तो आप देखोगे ये सिंगल लेयर ओरिजिनल जो मेस है डॉग की उसके ऊपर ही सारे बन गए हैं। अब आपको प्रॉब्लम हो जाएगी काम करने में, तो हम इसको अलग कर सकते हैं। कैसे? आप यहीं पर नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा split. यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है split मार्क्ड पॉइंट। जैसे आप इसको क्लिक करोगे आप देखोगे यहाँ पर दो लेयर बन गई हैं। जो यहाँ पर स्ट्रैप था ये अलग लेयर पर आ गया है, आप इसको ऑन ऑफ करके देख सकते हैं ये। और इस डॉग के अंदर ये अभी आ, कुछ स्ट्रैप हैं जो अलग नहीं हुए हैं। तो अगर ऐसा होता है तो आप क्या करोगे, वापस से split के अंदर एक दूसरा ऑप्शन आ रहा है split टू पार्ट्स। जैसे आप क्लिक करोगे ये बोलेगा इसको आप अंडू नहीं कर सकते, मैसेज आ रहा है, आप ओके कर दो इसको। यहाँ पर आप देखोगे कि वो सारे के सारे पार्ट्स बिल्कुल अलग हो गए। आप इनको ऑन ऑफ करके देख सकते हैं।
अब क्योंकि ये अलग लेयर बन गए हैं तो आप इन पे इंडिविजुअली वर्क भी कर सकते हैं। हम चाहते हैं इस पे कुछ थोड़ा सा काम कर दें तो हम B for brush, M for move tool, यहाँ से ये मूव इनफाइनाइट जो ब्रश टूल है उसको हम लेते हैं, साइज बड़ा करते हैं और ये थोड़ा सा बाहर लेते हैं क्योंकि मैं इसके अंदर जा रहा है, थोड़ा थोड़ा सा बाहर कर लेते हैं इस टाइप से ये, और ये यहाँ थोड़ा सा इधर कर लेते हैं। तो इस टाइप से आप इसको अरेंज कर सकते हैं। ना ये देखिए जो आपका दूसरा वाला ये अंदर घुसा हुआ, इसको हम स्केल करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल थोड़ा सा, ताकि ये बाहर हमें दिखाई दे। एंड आई थिंक ये काफ़ी सही आ गया है, तो इस पर काम करने की भी ज़रूरत नहीं है। ना एक स्ट्रैप और था यहाँ पर, ये ऑफ है, इस पर काम कर सकते हैं। तो हम इसको सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल डी प्रेस करते हैं ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ हो जाए, ये देखिए ये, और आर प्रेस करते हैं ताकि थोड़ा सा ये अंदर की तरफ आ जाए बॉडी के, कुछ इस टाइप से हल्का सा इस, इसको ऊपर की तरफ लेके आते हैं। स्टैंडर्ड ब्रश हमारा, एंड अल्फ़ा फिर से हमें लगाना है, ये अल्फ़ा जो भी अल्फ़ा चाहिए होगा। एंड अब इस पर आप क्लिक कर सकते हो, तो देखिए इस पर आप डिज़ाइन भी डाल रहे हो इस टाइप से। तो ये एक अच्छा से स्ट्रैप आपने बना दिया है जिसके ऊपर एक डिज़ाइन है। ये देखिए मेस अंदर घुसी हुई है, आप मूव टूल लेकर के इसमें इसको बाहर निकाल सकते हैं ये, जिससे आपका ये भी एक तरह की स्कल्पटिंग है कुछ इस टाइप से। सो, आपने एक अच्छा डिज़ाइन बना लिया है। इस टाइप से आप यहाँ पर भी आ, कुछ डिज़ाइन दे सकते हैं इन कर्व्स के ऊपर। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से हमने एक सिंपल ब्रश लिया था स्ट्राइप ब्रश के साथ में, जिससे ये स्ट्राइप यहाँ पर क्रिएट हुए थे और इनको कैसे हमने राउंड शेप दिया। आपको लीनियर शेप लेना है तो कर्व को आप लीनियर चला सकते हैं। तो ब्रश में एक बार हम अपने जो ब्रश थे उनको एक बार फिर से देख लेते हैं। B for brush, C for curve, and यहाँ पर हमने जो ब्रश लिया था वो curve strap ब्रश है। तो ये क्या करता है, ये आपका कर्व क्रिएट करता है और कर्व के साथ में एक मेश जनरेट करता है जिसका यूज़ हम अपनी modelling में कर सकते हैं। तो ये curve strap ब्रश था। नेक्स्ट वीडियो में हम एक और ब्रश देखेंगे कर्व के साथ में जिसको यूज़ करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए। Thank you.